दोस्तों, दो अक्टूबर सूर्य ग्रहण के दिन बस चुपचाप कर लीजिएगा तीन लौंग वाला प्राचीन काल के समय का महा उपाय जीवन के हर कष्टों से तुरंत मिल जाएगी आपको मुक्ति। भगवान सूर्य देव माता लक्ष्मी जी की कृपा से खुशियों से भर जाएगा आपका घर, आपकी हर मनोकामना होगी पूरी, बन जाओगे आप करोड़पति। दोस्तों, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें, आने वाली इस दो अक्टूबर को साल का अंतिम और महासूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, जिसका न केवल पूरी दुनिया के ज्योतिष पंडित, एस्ट्रोलॉजर, बल्कि साइंटिस्ट भी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ज्योतिष वैदिक पढ़ाई के अनुसार यह कोई मामूली सा सूर्य ग्रहण नहीं होगा, बल्कि एक महासूर्य ग्रहण होगा। दोस्तों, यह सूर्य ग्रहण कीर्ति नक्षत्र में लगेगा और यह सूर्य ग्रहण एक ऐसा सूर्य ग्रहण होगा जिस दौरान बावन तरीके के शुभ योग बनेंगे, जिसमें धन योग, नक्षत्र योग, महालक्ष्मी योग, अमृत सिद्ध योग, ग्रह योग जैसे शुभ योग का निर्माण होगा। यानी कि दोस्तों, इस दौरान की गई पूजा साधना क्रिया से पलट करके आपको करोड़ों गुना लाभ मिलेगा। इस दौरान आप ज्योतिष शास्त्र, तंत्र शास्त्र के अनुसार कोई भी उपाय करेंगे, वह पूजा तुरंत के तुरंत सिद्ध हो जाएगी। दोस्तों, दो अक्टूबर जिस दिन महासूर्य ग्रहण लग रहा है, इसी दिन अश्विन अमावस्या भी पड़ रही है। अगर आप इस अमावस्या के बारे में नहीं जानते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस अमावस्या पर खुद माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आती हैं और अपने दोनों हाथों से अपने भक्तों पर कृपा बरसाती है। शास्त्रों में, वेद पुराणों में लिखा हुआ है कि अश्विन अमावस्या तिथि के दिन माता लक्ष्मी जी बहुत ही ज्यादा प्रसन्न मुद्रा में होती हैं और इस दौरान आप जो भी पूजा पाठ साधना माता लक्ष्मी जी के लिए करते हैं, उससे आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद वरदान जरूर मिलता है। दोस्तों, चार सौ बारह वर्षों बाद यह एक ऐसा सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है जिसका शुभ मुहूर्त अश्विन अमावस्या के साथ शुरू होगा और अश्विन अमावस्या के साथ खत्म होगा। दोस्तों, अगर आप नहीं जानते हैं तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य ग्रह गोचर करता है, जिसकी वजह से नौ के नौ ग्रह अपना स्थान बदलते हैं। इस दौरान जितनी भी देवी शक्तियां होती हैं उनका प्रभाव लगभग ना के बराबर हो जाता है और इस दौरान अब जो भी उपाय करते हैं, जो भी पूजा पाठ करते हैं, उसका आपको लाभ जरूर मिलता है। इसलिए आपने देखा भी होगा दोस्तों, पूरे साल जितने भी तांत्रिक होते हैं, पंडित होते हैं, वह सूर्य ग्रहण के मुहूर्त का इंतजार करते रहते हैं। और दोस्तों, दो अक्टूबर को लगने वाले सूर्य ग्रहण के दिन मुहूर्त पर अश्विन अमावस्या का शुभ मुहूर्त भी पड़ रहा है। यानी कि दोस्तों, इस दिन माता लक्ष्मी जी धरती पर वास करने आएंगी और अगर आप इस दिन चुपचाप तंत्र शास्त्र, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सिर्फ तीन लौंग वाला उपाय विधि विधान से उस तरीके से कर लेते हैं जैसा आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, तो साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का वह आशीर्वाद और वह वरदान मिलेगा जिसके बाद आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आने वाले समय में आपको करोड़पति बनने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी।
क्योंकि दोस्तों जो लौंग होती है इसका इस्तेमाल जब भी माता लक्ष्मी जी की पूजा में किया जाए वह पूजा तुरंत सिद्ध हो जाती है। दूसरी तरफ जो लौंग होती है इसमें कई दिव्य शक्तियों का वास होता है। इसलिए आपने देखा भी होगा कि हनुमान जी महाराज, माता दुर्गा जी, भगवान शिवशंकर, माता लक्ष्मी जी, इनकी पूजा में जब भी उपाय किया जाता है उसमें लौंग का इस्तेमाल जरूर किया जाता है। और दोस्तों आने वाले इस दो अक्टूबर सूर्य ग्रहण और अश्विन अमावस्या तिथि के दिन अगर आपने तीन लौंग का उपाय ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार कर लेते हैं तो एक ही दिन के उपाय से आपको साक्षात माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान एक साथ प्राप्त हो जाएगा। और दोस्तों अगर एक व्यक्ति को माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद मिल जाए तो फिर उस व्यक्ति को करोड़पति बनने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है। और आप लोगों को बस आने वाले इस दो अक्टूबर को सही मुहूर्त पर तीन लौंग का उपाय करना है, जिसकी जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। और आप ही कि नहीं, आपके पूरे परिवार के जीवन में एक चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आएगा। आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके घर पर धन की वर्षा होगी और आने वाले समय में आपको उन्नति करने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी। इसीलिए इस वीडियो को लास्ट तक, अंत तक बिना भगाए देखिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद हमेशा आप पर बना रहे, माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस साल आप करोड़पति बन जाए, तो दोस्तों पूरी सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय, और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दीजिएगा। आपकी राशि के अनुसार कोई भी ऐसा उपाय होगा जो सूर्य ग्रहण और अश्विन अमावस्या तिथि के दिन करके आप लाभ पा सकते हैं, वह आकर हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। लेकिन आपसे निवेदन था, वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा। दोस्तों साल का अंतिम सूर्य ग्रहण दो अक्टूबर को रात में नौ बजकर तेरह मिनट पर शुरू होगा। इस सूर्य ग्रहण का मध्य बारह बजकर चार मिनट पर होगा और इस सूर्य ग्रहण का जो समापन होगा रात्रि में तीन बजकर सत्रह मिनट पर होगा। यह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, इसीलिए इस सूर्य ग्रहण का सूतक काल भी भारत में मान्य नहीं होगा। दोस्तों सूतक काल अशुभ समय को बोला जाता है, जिस दौरान कुछ ऐसी चीज हैं जिनको आप भूल कर भी नहीं कर सकते हैं, जिसके बारे में हमारे वेद पुराणों में सख्त मनाही है। लेकिन दोस्तों क्योंकि यह सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा, इसलिए इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। और जिस दौरान सूर्य ग्रहण शुरू होगा इसी दौरान अश्विन अमावस्या भी शुरू होगी, और जब सूर्य ग्रहण खत्म होगा इस दौरान अमावस्या खत्म होगी। और ऐसा समय पूरे चार सौ बारह वर्षों बाद आया है। इसीलिए हर उपाय के बारे में कहीं पर लिख लीजिए, ताकि जब आप इस दो अक्टूबर को तीन लौंग वाला उपाय ज्योतिष शास्त्र और तंत्र शास्त्र के अनुसार करें तो साक्षात आपको माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद वरदान एक साथ प्राप्त हो जाए। सबसे पहला उपाय है बीमारी से मुक्ति पाने का महा उपाय। दोस्तों अगर आपके घर में कोई लंबे समय से बीमार चल रहा है, जिसका इलाज करा करा कर आप थक चुके हैं और आप लोगों को कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो बस एक काम कीजिएगा कि दो अक्टूबर सूर्य ग्रहण के दिन रात में नौ बजकर तेरह मिनट के बाद आपको एक काला कपड़ा लेना है, उसमें एक मुट्ठी लौंग डालना है और उस काले कपड़े की पोटली बना लेनी है।
उसके बाद इस पोटली का उतारा बीमार व्यक्ति के सर से लेकर पैर तक आपको नौ बार करना है और इस पोटली को तीन अक्टूबर को ले जाकर के किसी भी मंदिर के बाहर बैठे भिक्षुक को आपको दान कर देना है। देखिए, जो भी आपके घर पर बीमार व्यक्ति होगा उसके ऊपर जो भी परेशानी, दोष, यह दिक्कत होगी, वह सारी समस्याएं, परेशानी ये लौंग अपने साथ ले जाएगी। तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है, अगर सूर्य ग्रहण के अंतराल के दौरान लौंग का उतरा एक बीमार व्यक्ति के सर से पैर तक किया जाए तो उस व्यक्ति के ऊपर जो भी दोष होता है वह सारी परेशानी लौंग अपने साथ ले जाती है। और आप खुद देखेंगे कि इस उपाय को करने के बाद आपके घर के बीमार व्यक्ति के स्वास्थ्य में सुधार आना शुरू हो जाएगा, वह व्यक्ति बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपके घर में रोज लड़ाई झगड़ा होता है, आपके घर के लोग एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करते हैं, तो समझ जाइए आपके घर में किसी नकारात्मक शक्ति का वास है। तो बस एक काम कीजिएगा कि सूर्य ग्रहण वाले दिन रात में नौ बजे के बाद आपको एक पीतल का पात्र लेना है, उसमें आपको चार लौंग, तीन कपूर रखना है और इसको जला देना है और इसका धुआं पूरे घर में आपको दिखाना। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस सूर्य ग्रहण और अश्विन अमावस्या के अंतराल के दौरान कर लिया तो आपके घर में जो भी नकारात्मक शक्ति होगी उसका नाश हो जाएगा। इस उपाय को करने के बाद आपके घर पर सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाएगा। और एक बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों, जिस घर में भी सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है उस घर की बरकत होती है, उस घर की उन्नति होती है। तंत्र शास्त्र में लिखा हुआ है कि सूर्य ग्रहण के अंतराल के दौरान अगर एक घर में लौंग और कपूर जला करके इसका धुआं पूरे घर को दिखाया जाए तो इससे एक घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है, एक घर की हर परेशानी अपने आप खत्म हो जाती है। तो इस उपाय को करना मत भूलिएगा। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों, अगर आपके जीवन में धन आना बंद हो गया है, आपके जीवन में धन आने के रास्ते बंद हो गए हैं, आपके जीवन में धन नहीं आ रहा है, आपका व्यापार पूरी तरह से बंद हो गया है और आप इस चीज को लेकर के बहुत परेशान हैं, तो समझ जाइए दोस्तों, आपने जाने अनजाने कोई ऐसी गलती कर दी है जिसकी वजह से माता लक्ष्मी जी आपसे रुष्ट हो गई है। और अगर आप चाहते हैं कि इस अश्विन अमावस्या पर माता लक्ष्मी जी का आपको आशीर्वाद मिल जाए, माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाए, आपके जीवन में जो धन आए उसमें वृद्धि हो, आपके घर की बरकत हो, आपके घर पर धन की वर्षा हो, आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़े, तो बस एक छोटा सा उपाय आपको इस सूर्य ग्रहण के दिन करना होगा। दोस्तों, सूर्य ग्रहण और अश्विन अमावस्या दो अक्टूबर को रात में नौ बजकर तेरह मिनट पर शुरू होगी। उसके बाद आपको अपने घर के पूजा घर पर जाना है, जहां पर माता लक्ष्मी जी की कला चित्र रखी हो। सबसे पहले पूजा घर पर आपको घी का दीपक जलाना है, आपको एक लाल कपड़ा बिछाना है और एक मुट्ठी लौंग उसमें रखना है। लाल कपड़े की आपको पोटली बना लेनी है। इस पोटली को हाथ में पकड़ना है और माता लक्ष्मी जी के बीज मंत्र का जाप ग्यारह बार आपको करना है। माता लक्ष्मी जी को ग्यारह नंबर बहुत प्रिय है। बीज मंत्र है ओम महालक्ष्मी नमः। हम फिर से रिपीट कर दे रहे हैं दोस्तों, ओम महालक्ष्मी नमः। अब इस पोटली को आपको अपने घर के अलमारी में, तिजोरी में, दक्षिण दिशा में रख देना है। और अगर आप व्यापारी हैं तो आपको अपने व्यापार स्थान पर इस पोटली को रख देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस अश्विन अमावस्या तिथि के दिन कर लिया तो यह पोटली एक चुंबक बन जाएगी जो आपके जीवन में धन खींचने का काम करेगी। यह पोटली माता लक्ष्मी जी के आशीर्वाद की तरह आपके जीवन में काम करेगी, जिसके बाद आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपकी अलमारी, आपकी तिजोरी हमेशा नोटों की गड्डियों से भरी रहेगी। इस उपाय को करने के बाद हमेशा माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद आप पर बना रहेगा। इसीलिए अगर आप लोग भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी जी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहे, तुरंत वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए माता लक्ष्मी जी की जय। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमेशा आपका भाग्य आपका साथ दे, माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहे, आपके राहु केतु की दशा अच्छी हो जाए, आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर दें, तो बस एक काम कीजिएगा कि दो अक्टूबर को आपको कहीं से भी ताला चाबी खरीद कर लाना है। आपको एक सफेद कपड़ा लेना है। सफेद कपड़े में आपको ताला चाबी रखना है, तीन लौंग रखना है और सफेद कपड़े की पोटली बनाकर अपने घर के छत पर आपको ऐसी जगह पर रख देना है जहां पर थोड़ी सी भी चंद्रमा की रोशनी आती हो। यह उपाय आपको दो अक्टूबर को रात में नौ बजकर तेरह मिनट से पहले करना है और अगले दिन तीन अक्टूबर को आपको इसी ताले चाबी को ले जाकर के किसी भी मंदिर के पुजारी को दान कर देना है। सिर्फ इतना उपाय अगर आपने इस अश्विन अमावस्या और सूर्य ग्रहण वाले दिन कर लिया तो दोस्तों आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। कोर्ट कचहरी में चल रहे मामलों में आपको जीत हासिल होगी। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। आपके राहु केतु की दशा अच्छी हो जाएगी। माता लक्ष्मी जी और कई देवी देवताओं के आशीर्वाद से आने वाले समय में आपको कामयाब होने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक पाएगी। सबसे पहली भाग्यशाली राशि है मेष राशि। अगर आप मेष राशि के हैं और लंबे समय से नौकरी की तैयारी कर रहे थे, आपकी नौकरी लग जाएगी। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। आपके नवग्रह आपका साथ देना शुरू कर देंगे। करियर कारोबार में आपको उन्नति देखने को मिलेगी। मार्केट में अटका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। अगर आप मार्केट में पैसा लगाते हैं तो उसमें वृद्धि होगी। आपके जीवन में अनेक प्रकार के ऐसे रास्ते खुलने जा रहे हैं जहां से आपको धन की प्राप्ति हो सकती है। मेष राशि वालों का जीवन इस सूर्य ग्रहण के बाद पूरी तरह से बदलने जा रहा है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि वालों को आने वाले समय में इनको अनेक प्रकार की सफलताएं मिल सकती हैं। आपकी शादी के भी योग बन रहे हैं। आपके जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध नहीं चल रहे थे, लेकिन इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन साथी के साथ अच्छे संबंध हो जाएंगे। आपके रिश्ते में अच्छी मिठास आएगी। भगवान सूर्य देव जी की कृपा से आपका भाग्य अब आपका इस प्रकार से साथ देना शुरू कर देगा, जिसके बाद अब आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में आपको सफलता और उन्नति देखने को मिलेगी। आने वाला समय मेष राशि वालों के लिए बहुत ही कल्याणकारी और सौभाग्यशाली होने वाला है।
अगली खुशनसीब राशि है कन्या राशि। अगर आप कन्या राशि के हैं दोस्तों तो कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में आपको जीत हासिल होगी। आपके विरोधी, आपके दुश्मन इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके सामने घुटने टेक देंगे। आपको राजनीतिक लाभ होगा। राजनीतिक क्षेत्र में आपको काफी अच्छा मुनाफा देखने को मिलेगा। आपका बंद पड़ा व्यापार चल पड़ेगा। आपके व्यापार में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके व्यापार से जो आपके पास धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। कन्या राशि वालों के जीवन में लंबे समय से इनको धन का नुकसान देखने को मिल रहा था, लेकिन अब कन्या राशि वालों को आने वाले समय में अच्छा खासा धन का मुनाफा देखने को मिलेगा। कन्या राशि वालों की कोई संपत्ति जो बिक नहीं पा रही थी वह इस सूर्य ग्रहण के बाद अपने आप बिक जाएगी और आपको अच्छा खासा मुनाफा देकर जाएगी। अगर आप कन्या राशि के हैं और विदेश में पढ़ने का सपना देख रहे थे तो वह सपना इस सूर्य ग्रहण के बाद जरूर पूरा हो जाएगा। कन्या राशि वालों के विदेशी यात्रा पर जाने के भी योग बन रहे हैं। अगर आप गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी कर रहे थे तो इस सूर्य ग्रहण के बाद कन्या राशि वालों की गवर्नमेंट नौकरी भी लग सकती है। कन्या राशि वालों के बारे में साफ साफ बताया जा रहा है कि इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन में आपको धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी और आने वाला समय आपके लिए अनेक प्रकार की खुशखबरी ला सकता है। अगर आप तुला राशि के हैं और लंबे समय से बीमार चल रहे थे तो आपकी बीमारी से आपको मुक्ति मिल जाएगी। आपके स्वास्थ्य में सुधार आएगा। आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंध अच्छे नहीं चल रहे थे, लेकिन इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन साथी के साथ आपके संबंध काफी अच्छे हो जाएंगे। धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की आपको प्राप्ति होगी। अगर आप तुला राशि के हैं और नौकरी कर रहे थे तो आपकी नौकरी में प्रमोशन हो जाएगा। मार्केट में अटका हुआ पैसा भी आपको वापस मिल जाएगा। आपका जो पैसा आपको वापस मिलेगा उसमें वृद्धि होगी। प्रॉपर्टी, वाहन खरीदने के भी आपके योग बन रहे हैं। तुला राशि वाले आने वाले समय में अनेक प्रकार की सफलताओं को अपने जीवन में देख सकते हैं और आने वाला समय आपके लिए अनेक प्रकार की खुशखबरी ला सकता है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन था दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगली खुशनसीब राशि है सिंह राशि। अगर आप सिंह राशि के हैं दोस्तों और लंबे समय से गवर्नमेंट नौकरी की तैयारी कर रहे थे तो अब यह मानकर चलिए आपके सारे योग बन रहे हैं जब आपकी एक सरकारी और गवर्नमेंट नौकरी लग जाएगी। सिंह राशि वालों का व्यापार पूरी तरह से बंद हो गया था और लंबे समय से आपको अपने व्यापार में घाटा देखने को मिल रहा था, लेकिन इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके व्यापार में काफी अच्छा मुनाफा होगा और आपको काफी अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। इस सूर्य ग्रहण के बाद सिंह राशि वाले अपने जीवन में चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव देखेंगे। ये सूर्य ग्रहण में ऐसे आपके योग बन रहे हैं जिसके बाद आपको कई जगह से धन की प्राप्ति हो सकती है। अगली खुशनसीब राशि है वृषभ राशि। अगर आप वृषभ राशि के हैं दोस्तों तो आपके जीवन साथी के माध्यम से आपको धन की प्राप्ति होगी। आपके जीवन में अनेक प्रकार के ऐसे योग बन रहे हैं जहां से आपको धन अपने आप मिल सकता है। अगर आप नौकरी कर रहे हैं तो आपको और अच्छी नौकरी का ऑफर आ सकता है। लंबे समय से जिस संपत्ति को आप खरीदना चाह रहे थे वह संपत्ति भी आपकी हो जाएगी। आपकी शादी के योग बन रहे हैं और आपको एक विद्वान संतान की प्राप्ति हो सकती है।
आपके जीवन में लंबे समय से तनाव, परेशानी, दिक्कतों से आप घिरे हुए थे, लेकिन अब ऐसी समस्याओं का सामना आपको आने वाले समय में इस सूर्य ग्रहण के बाद नहीं करना पड़ेगा। आपका भाग्य, आपके नवग्रह इस सूर्य ग्रहण के बाद आपका साथ देना शुरू कर देंगे। अगली खुशनसीब राशि है कुंभ राशि। अगर आप कुंभ राशि के हैं दोस्तों और लंबे समय से बीमार चल रहे थे तो आपकी बीमारी से अब आपको मुक्ति मिलने जा रही है। धन, सुख, वैभव, ऐश्वर्य की आपके घर में वृद्धि होगी। करियर, कारोबार में आपकी उन्नति होगी। आपका बंद पड़ा व्यापार आप अपने आप चलने लग जाएगा। आपके जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा। आपके जीवन में जो धन आएगा उसमें वृद्धि होगी। माता लक्ष्मी जी, भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपके नवग्रह, आपका भाग्य प्रबल हो जाएगा। कहने का मतलब यह है दोस्तों, इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन में अनेक प्रकार के आपको सफलताएं देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि यहां पर आपको साक्षात भगवान शिव और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद और वरदान प्राप्त होने वाला है। बताया जा रहा है कुंभ राशि वालों के जीवन में एक ऐसा चमत्कारी और सकारात्मक बदलाव आने जा रहा है जिसके बाद इनके धन प्राप्ति के सारे योग बन रहे हैं। आपकी शादी के भी योग बन रहे हैं, संतान प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं और भगवान भोलेनाथ की कृपा से आपके ऊपर आने वाली जितनी भी मुसीबतें हैं वह अपना रास्ता बदल लेंगी। अगर आप कुंभ राशि के हैं तो आपको प्रत्येक सोमवार को भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाना होगा और शिवलिंग पर एक लोटा जल अर्पित करते रहना होगा। अगर आप इतना भर इस साल करते रहेंगे तो यह साल आपके लिए काफी ज्यादा खुशखबरियां लेकर आएगा और आपके जीवन में आपको कामयाब होने से कभी भी कोई नहीं रोक पाएगा। अगली खुशनसीब राशि है कर्क राशि। अगर आप कर्क राशि के हैं और आपने कोई ऐसा कर्ज लिया हुआ था जिसके चलते आप बहुत परेशान थे, तो इस सूर्य ग्रहण के बाद वह कर्ज आपका पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। आपके जीवन में धन संबंधित परेशानियों में आप फंसे हुए थे, लेकिन आप इस प्रकार की हर दिक्कत से आपको छुट्टी और मुक्ति मिल जाएगी। आप लंबे समय से नौकरी की तैयारी जो कर रहे थे, अब आपकी नौकरी भी लग जाएगी और अगर आप नौकरी कर रहे थे तो आपकी नौकरी में प्रमोशन हो जाएगा। माता लक्ष्मी जी की कृपा से आने वाले समय में आपको अनेक प्रकार के धन के लाभ देखने को मिल सकते हैं। कर्क राशि वालों के बारे में बताया जा रहा है कि इस सूर्य ग्रहण के बाद भगवान सूर्य देव जी की कृपा से आपका दुर्भाग्य आपसे दूर हो जाएगा और आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह की स्थिति अच्छी हो जाएगी। इस बात का विशेष करके ध्यान रखिएगा दोस्तों, जब एक व्यक्ति की कुंडली में सूर्य ग्रह की स्थिति अच्छी हो जाती है तो उस व्यक्ति का भाग्य प्रबल हो जाता है। उस व्यक्ति के नवग्रह उसका साथ देना शुरू कर देते हैं। उस व्यक्ति के जीवन में वह जिस कार्य को भी शुरू करता है उस कार्य में उसको सफलता प्राप्त होती है। अगर आप कर्क राशि के हैं दोस्तों तो प्रत्येक शुक्रवार को आपको माता लक्ष्मी जी के मंदिर जाना है और एक घी का दीपक मंदिर में प्रज्वलित करना है। इससे माता लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बनी रहेगी और आपकी कुंडली में सूर्य ग्रह की स्थिति भी अच्छी बनी रहेगी।
अगर आप मीन राशि के हैं दोस्तों तो आपके प्रॉपर्टी वाहन खरीदने के योग बन रहे हैं। लंबे समय से आपकी शादी नहीं हो पा रही थी, अब आपकी शादी हो जाएगी। आपके जीवन में कोर्ट कचहरी में चल रहे हैं मामलों में भी आपको जीत हासिल होगी। करियर कारोबार में उन्नति होगी। आपके विरोधी, आपके दुश्मन आपके सामने घुटने टेक देंगे। आपको राजनीतिक लाभ होगा। राजनीतिक क्षेत्र से भी आपको काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। भगवान भोलेनाथ की कृपा से अब आपको आपकी बीमारी से मुक्ति मिल जाएगी। दूसरी तरफ माता लक्ष्मी जी की कृपा से इस सूर्य ग्रहण के बाद आपके जीवन में धन की वर्षा होगी। आने वाले समय में आपको काफी ज्यादा धन का लाभ होने वाला है और आप अपने जीवन में काफी ज्यादा उन्नति करने वाले हैं।